Hello everyone, welcome to Exam-Grit. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आरपीएससी की तरफ से जो रिक्रूटमेंट आपके आउट हुए हैं। तो आरपीएससी क्या है? राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन है। इनकी तरफ से assistant professor की पोस्ट के लिए जो है रिक्रूटमेंट वो अभी notification आउट हुआ है। 22 जून का ये notification है, ठीक है। राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर की तरफ से यहाँ पे इन्होंने बोला है कि आपका assistant professor की पोस्ट के लिए वैकेंसीज हैं और टोटल कितनी पोस्ट के लिए है, 1913, ठीक है, 1913 पोस्ट के लिए यहाँ पे आपकी वैकेंसी निकली है। पद स्थायी हैं, स्थायी का मतलब है परमानेंट, ठीक है, परमानेंट आपकी ये पोस्ट है। और इन्होंने बोला है जो भी नंबर ऑफ पोस्ट है वो बढ़ाई या घटाई भी जा सकती है, वो इनके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। फिलहाल आप ये याद रखिए कि 1930 एंड 1913 आपके यहाँ पे पोस्ट हैं। अब यहाँ पे डिटेल में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं। तो देखो यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने ये थोड़ा सा कंजस्टेड वे में बताया हुआ है, बट चलो कोई नहीं। नेम ऑफ सब्जेक्ट, यहाँ पे टोटल सब्जेक्ट दिए हुए हैं, किन किन सब्जेक्ट से आपकी वैकेंसी या रिक्रूटमेंट है। और उसी के अलावा name of number of post कितनी है, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है उस सब्जेक्ट में। और साथ ही में यहाँ पे कैटेगरी वाइज इन्होंने थोड़ा सा डिवाइड किया है, जैसे कि जनरल या अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर भी आपके बहुत सारे यहाँ पे इन्होंने सब कैटेगरी रखी हुई है। इसी तरीके से शेड्यूल कास्ट के अंडर इन्होंने सब कैटेगरी रखी हुई है, ठीक है। तो S T, O B C, M B C, E W S सब के अंदर जो है ऐसे सब कैटेगरी बनाई हुई है। तो ये जनरल हो गया, एस सी हो गया, एस टी, इन सब की कैटेगरी के अंडर आप जिस भी सब कैटेगरी में लाई करते हो आप उसके अंडर अपनी वैकेंसी चेक कर लें। बात करें सब्जेक्ट्स की तो यहाँ पे काफ़ी नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स की वैकेंसी, ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट्स हैं। तो बॉटनी हो गया आपका, chemistry, maths, physics, zoology, A B S T, business administration, E F M, geology, law, economics, English, geography, Hindi, ठीक है। अपना सब्जेक्ट चूज़ करें इसमें से history, sociology, philosophy, political science, public administration, Sanskrit, Urdu, Punjabi, library science, psychology, Rajasthani, Sindhi, Jainology. आपके यहाँ पे लैंग्वेज वगैरह से रिलेटेड भी हैं, कल्चर से रिलेटेड है ना। Garment production and export management, military science, art history, म्यूजियोल क्या है आप, अच्छा ओके, म्यूजियोलॉजी और ड्राइंग एंड पेंटिंग। फिर है आपके ये थोड़े से म्यूज़िक से रिलेटेड हैं, तो इनको याद रखना। 32 से आपके जो नंबर हैं, 32 नंबर से जो है म्यूज़िक से रिलेटेड आपका स्टार्ट हो गया है, आर्ट्स वगैरह से रिलेटेड। तो इनके लिए थोड़ा सा क्वालिफिकेशन जो है थोड़ी सी अलग होती है, तो वो ध्यान रखेंगे हम। नीचे है वो सारे, ठीक है। म्यूज़िक में है vocal instrument, applied art, painting, sculpture, music tabla, music violin, तो यहाँ तक आपके म्यूज़िक से रिलेटेड हैं। फिर आपके एग्रीकल्चर से रिलेटेड हैं सारे, एग्रीकल्चर एंटोमोलॉजी में अलग अलग ब्रांच होती है ना, animal husbandry, agronomy, economics, engineering, horticulture आपका।
हॉर्टिकल्चर, लाइव स्टॉक और प्लांट पैथोलॉजी और सोशल सॉइल साइंस, ठीक है। तो ये सब आपकी वैकेंसी, अपना सब्जेक्ट चेक करें, फिर अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग उसमें देखें वैकेंसी कितनी है। सब कैटेगरी में अगर आप अप्लाई करते हो तो उसके अकॉर्डिंग भी आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद देखो ये नोट वगैरह हैं, ये आप डिटेल में पढ़ लेना। एडवर्टीजमेंट या इस notification का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ से जाके आराम से पढ़ लो, क्योंकि अभी बहुत टाइम है इस वैकेंसी को आपका फिल करने के लिए, तो आराम से पढ़ें क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा अगर एक एक करके बता दूँ। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी की, या क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, कौन-कौन एलिजिबल है, ठीक है, इस रिक्रूटमेंट के लिए। तो देखो नॉर्मल मैंने पहले भी आपको डिस्कस किया हुआ है assistant professor की पोस्ट के लिए किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से कहीं से भी वैकेंसीज आती हैं तो एलिजिबिलिटी ऑलमोस्ट आपका सब में सेम ही रहता है, ठीक है। तो यहाँ वही है कि एक से लेके थर्टी वन तक और फोर्टी से लेके फोर्टी एट तक जितने आपके सब्जेक्ट्स थे उनके लिए ये वाली एलिजिबिलिटी है जो मैं बताने वाली हूँ। और वो जो मैंने बीच में बताया था आपको थर्टी टू से लेके कितना थर्टी नाइन तक I guess, है ना। तो ये आपके आर्ट्स वगैरह से रिलेटेड हैं, थर्टी टू से लेके थर्टी नाइन तक जितने सारे सब्जेक्ट्स हैं तो उनके लिए थोड़ा सा चेंजेस हैं आपकी एलिजिबिलिटी में। ओके, तो पहले डिस्कस कर लेते हैं। वही आपका कि मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए आपके पास जिस सब्जेक्ट में आप अप्लाई कर रहे हो, और उसमें आपका 55% मार्क्स होना चाहिए। डिपेंड करता है आप कौन सी कैटेगरी से हो, तो वहाँ पे 5% का रिलैक्सेशन आपको मिल जाता है। दूसरा उसके साथ साथ आपका नेट क्वालिफाई होना चाहिए, ठीक है। तीन कंडीशन है, या तो आपका नेट क्वालिफाइड हो, नेट नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट जो यूजीसी कंडक्ट कराता है, साइंस से हो तो C S I R NET आपका क्वालिफाई होना चाहिए, ठीक है। अगर स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट दिया है आपने तो वो भी चल सकता है, तो आपका या तो नेट हो या C S I R NET हो या आपका एस एल ई टी या एस ई टी हो, और या तो आपके पास पी एच डी डिग्री हो, ठीक है। और वो भी कौन से रेगुलेशन के अकॉर्डिंग चल रही हो, जो रेगुलेशन 2009 और 2016 के अकॉर्डिंग, ओके। तो जिनके पास ये सब होगा, आ, मतलब पीएचडी डिग्री जिनके पास होगी अगर, और ये सारे रेगुलेशन के अंडर उनकी ये डिग्री है, तो उनको नेट वगैरह होने की ज़रूरत नहीं है फिर वहाँ पे, ठीक है। क्योंकि पहले ऐसा था कि नेट नहीं दिया था, ऐसा कंपलसरी नहीं होता था, पीएचडी कर लेते थे, है ना। तो उन उनके केस में जिनके पास पीएचडी डिग्री है इन रेगुलेशन के अंडर, तो उनको नेट से एग्जम्पशन है, ज़रूरी नहीं है उनका नेट क्वालिफाई हो, क्योंकि आपके पास ऑब्वियसली पीएचडी है, उससे ऊपर की डिग्री है। उसी के साथ यहाँ पे बोला है अगर किसी कैंडिडेट की पीएचडी डिग्री जो है जुलाई 11 2009 से पहले की है, जैसे मैंने बोला ना कि 2009 के अकॉर्डिंग होना चाहिए, लेकिन अगर उस रूल से पहले की है, जुलाई 11 2009 से पहले की है, तो वहाँ पे वही सेम आपको इन कंडीशन को फॉलो करना होगा अगर आपको नेट से एग्जम्पशन चाहिए, ठीक है। अगर आपको नेट से एग्जम्पशन चाहिए तो ये कंडीशन होनी चाहिए कि आपके रेगुलर मोड में हो। ये सारी कंडीशन मैंने ऑलरेडी डिस्कस की हुई है, ठीक है, पुरानी वीडियोज़ में भी, तो आप इन्हें पढ़ लेना।
साथ ही में बोला अगर ये सब नहीं है तो आपके पास अगर कोई पीएचडी डिग्री है किसी फॉरेन यूनिवर्सिटी से या फॉरेन इंस्टीट्यूशन से, जो कि होता है ज़्यादातर फॉरेन यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूशन से, तो वहाँ पे आपका क्या केस है कि वो पीएचडी डिग्री आपकी उस यूनिवर्सिटी से या उस फॉरेन इंस्टीट्यूशन से होना चाहिए जिसकी रैंकिंग टॉप 500 में आई हो। अब टॉप 500 में किसके अंडर आई हो? वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग होती है। अब वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग इन तीनों में से कोई भी इंस्टीट्यूशन के द्वारा कराई गई हो, चाहे वो क्वाकरैली सैमंड हो या टाइम्स हायर एजुकेशन ने कराई हो या फिर आपकी academic ranking of world universities of the Shanghai Jiao Tong university Shanghai ने कराई हो, ठीक है, तो वो डिपेंड करता है। ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, ठीक है, थोड़ा सा देख लेते हैं यहाँ पे। और दूसरा यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे इन्होंने मांगा है कि वर्किंग नॉलेज होनी चाहिए आपको Hindi written in Devanagari script, तो देवनागरी लिपि में जो हिंदी लिखी जाती है उसकी नॉलेज आपको होनी चाहिए, ठीक है। और साथ साथ में आपको राजस्थानी कल्चर की भी नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि आपकी ये राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन की आपकी वैकेंसी है, रिक्रूटमेंट है, तो वहाँ की नॉलेज आपको रिक्वायर्ड है। तो ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा यहाँ पे है। उसी के साथ इन्होंने बोला थर्टी टू से थर्टी नाइन सब्जेक्ट वाले जो मतलब आर्ट्स, पेंटिंग, स्कल्पचर, ये तबला वगैरह वाले जो स्टूडेंट्स हैं जो आर्ट्स से बिलोंग करते हैं, तो उनके लिए यहाँ पे पहले वाले केस तो सेम ही है, ठीक है, पहला वाला उनके साथ सेम है केस, लेकिन यहाँ पे बोला है कि और करके उनके लिए एक और छूट है, अगर ये ऊपर वाली कंडीशन नहीं फॉलो करते हैं तो उनके लिए एक ये है कि वो अगर एक ट्रेडिशनल या प्रोफेशनल आर्टिस्ट हैं और हाई कमेंडेबल प्रोफेशनल अचीवमेंट उन्होंने अपने सब्जेक्ट में किया है और साथ साथ उनके पास बैचलर्स डिग्री भी है उसमें, ठीक है, और उसके साथ साथ उन्होंने किसी रेप्यूटेड या जाने पहचाने या बहुत ही मतलब रेप्यूटेड मास्टर के या आर्टिस्ट के अंडर में स्टडी की है अपनी, वो ए ग्रेड आर्टिस्ट रहे हों ऑल इंडिया रेडियो या दूरदर्शन के, ठीक है, उनके पास एबिलिटी हो to explain with logical reasoning वगैरह, ठीक है, ये सब है। तो क्योंकि आर्ट से रिलेटेड फील्ड है तो यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने टैलेंट के बेस पे भी बोला है कि आपका अगर आर्टिस्टिकल और प्रोफेशनल कमेंडेबल आपने बहुत अच्छा अचीव किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। और सेकंड उनके लिए वही सेम है कि उनको नॉलेज होनी चाहिए Hindi written in Devanagari script and all, ठीक है। साथ ही में रिलैक्सेशन वगैरह वाला भी आप पढ़ लेना, देखो बहुत लंबा यह notification है तो ये पढ़ लेना, जिन जिन को एज रिलैक्सेशन का सीन है तो यहाँ से देख लीजिएगा अपना। उसी के साथ चलो यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं ग्रेड पे क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ज़्यादातर सब में सेम ही होता है, फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से लेके थर्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड तक आपका यहाँ पे पे स्केल होगा, ओके। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट एज लिमिट भी आप देख लीजिए, एज लिमिट कौन है, तो कम से कम आपकी एज ट्वेंटी वन ईयर होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी ईयर्स, तो ट्वेंटी वन से लेके फोर्टी ईयर्स तक वाले कैंडिडेट जो है अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही में इन्होंने यहाँ पे बताया भी है नीचे कुछ एज से रिलेटेड कि कौन सी डेट को वो होना चाहिए, तो आप वो चेक कर लीजिएगा।
और यहाँ पे आपका देखिए ये एज रिलैक्सेशन वाला कॉर्नर है, तो यहाँ पे ये नोटिस भी आप चेक कर लीजिए। मेल कैंडिडेट जो शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करते हैं उनको यहाँ पे है, और वुमेन कैंडिडेट जर्नल से जो हैं तो उनको भी फाइव ईयर का रिलैक्सेशन है, और वुमेन कैंडिडेट जो अदर देन जर्नल से आते हैं उनके लिए टेन ईयर्स का है यहाँ पे। वुमेन डाइवोर्स वुमेन वगैरह के लिए भी यहाँ पे, विडो वगैरह के लिए सब कुछ है यहाँ पे, आराम से पढ़ लीजिएगा आप अपना। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैंने बता दिया है आप लोगों को। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट है चयन प्रक्रिया, यहाँ पे वही बताई हुई है इन्होंने, सेम वही आपका जो नॉर्मल फॉरेन फॉरेन वो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन करते हैं उसी हिसाब से होगा, लेकिन यहाँ पे ये है कि आपका टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। एक आपका रिटन टेस्ट होता है, रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो यहाँ पे एग्जाम्पशन किसी को नहीं है, सबको रिटन टेस्ट देना होगा, चाहे नेट है या नहीं है, और इंटरव्यू भी सबका ही होगा। ओके, अब यहाँ पे बोला है परीक्षा का स्थान व माह कौन से आप मंथ में एक्सपेक्ट कर रहे हो, तो अक्टूबर 2023 में जो है एग्ज़ाम आपका कराया जाएगा, उसी के अकॉर्डिंग आपका इंटरव्यू भी होगा। और ये ज़्यादातर क्या होता है आगे आगे बढ़ती जाती है डेट, बट इन्होंने आपको एक आइडिया दे दिया है। साथ ही में परीक्षा योजना व पाठ्यक्रम किस तरीके से सिलेबस वगैरह रहेगा या एग्ज़ाम कैसे कंडक्ट कराया जाएगा, तो ऑनलाइन ऑफलाइन बोल रहे हैं, ये आपका दोनों हो सकता है, ठीक है। तो ये हिंदी में तो एग्जैक्ट मुझे नहीं पता, आप ये पढ़ लेना हिंदी में। आ, बाकी आ, इसमें इम्पॉर्टेंट आपकी है कि कब से स्टार्ट हो रहे हैं, तो एप्लीकेशन फॉर्म अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, twenty four sorry twenty six June से स्टार्ट होंगे और ट्वेंटी फाइव जुलाई तक आप रात बारह बजे तक फॉर्म फिल कर सकते हो। तो ऑलमोस्ट वन मंथ है और जो कि अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, परसों से आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो आप इसे आराम से अपने डॉक्यूमेंट अपने पास रखें, पूरे डिटेल में notification पढ़ें, फिर उसके बाद आप क्या करें, अप्लाई करें, ठीक है। और आवेदन प्रक्रिया प्रोसेस बताया हुआ है किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो, तो वही है इनकी यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट गिवन है, उस पर जाना है आपको। वहाँ पे आपको जाके जो है कि आ, आ, एक आपका लिंक मिल जाएगा, मैं आपको दिखा देती हूँ, एक मिनट। हाँ, तो ये आ गए हम इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन। इसकी वेबसाइट का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगी, वहाँ से जाके आप चेक कर लीजिएगा। इधर ही राइट हैंड साइड में न्यूज़ एंड इवेंट में ही आपको मिल जाएगा। ये रहा आपका एडवर्टीजमेंट assistant professor की पोस्ट के लिए, यहाँ पे जाके आप देख सकते हो और आराम से अप्लाई कर सकते हो। तो अभी 26 जून से आपका जो है ये लिंक स्टार्ट होगा, तो आपको इधर की तरफ ही, यहाँ पे ही आपको जो है यहीं पे न्यूज़ एंड इवेंट्स में ही आपको ये इंपॉर्टेंट लिंक इधर की तरफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। अप्लाई ऑनलाइन करके मिल जाएगा आपको, जैसे ही लिंक स्टार्ट करते हैं इस वैकेंसी का, तो यहाँ पे जाके आप फिल कर सकते हो। साथ ही साथ में आपका यहाँ पे ठीक है, तो यहाँ पे पूरा प्रोसेस इन्होंने बताया हुआ है। प्रोसेस को आप आराम से पढ़ें। आप वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपको करना होता है, ठीक है। वहाँ से आपको पासवर्ड और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, फिर लॉगिन कीजिए, फिर अप्लाई लिंक पे जा करके आप अप्लाई कर सकते हैं। और साथ में यहाँ पे एसएसओ प्रोफाइल करके भी यहाँ पे बात की गई है, वो आपकी वेबसाइट में ही है। यहाँ पे आपका इंपॉर्टेंट मैसेज यहाँ पे देखिए, इंपॉर्टेंट मैसेज में ये है, candidates are advise to complete their one time registration profile through S O based recruitment portal. तो यहाँ पे आपको जो है ये क्या करके यहाँ पे आ करके एस एस ओ बेस पे आपको अपना क्या करना है, यहाँ पे वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। हर एक यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूशन या हर एक कमीशन का अपना अलग तरीका होता है, तो इनका इस तरीके से एस एस ओ के बेस पे है, तो आप उसके हिसाब से कर सकते हैं। फिर अपना आईडी वगैरह जो भी डॉक्यूमेंट है सब, वो ईमेल आईडी वगैरह सब कुछ आपको जैसे जैसे वो पूछता जाए ना वैसे वैसे आप फिल करते जाइएगा, ठीक है। अब डिस्कस कर लेते हैं कि फ़ीस कितना है, अप्लाइंग फ़ीस कितना है आपका, सामान्य या अनरिजर्व जिन्हें बोलते हैं, ठीक है। और पिछड़ा वर्ग की क्रीमी लेयर, ओबीसी जो क्रीमी लेयर के अंदर आ सकती हूँ, और अति पिछड़ा वर्ग के क्रीमी लेयर के अभ्यर्थियों के लिए सिक्स हंड्रेड है और बाकियों के लिए फोर हंड्रेड है आपका, ठीक है। दिव्यांगजन के लिए भी जो है वो आपका फोर हंड्रेड है। तो यहाँ पे आप अपना चेक कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पे मेन आ जाता है किस तरीके से आपका एग्ज़ाम होगा। तो पहला रिटर्न एग्जामिनेशन होगा मैंने बताया, और दूसरा आपका इंटरव्यू होगा। तो रिटर्न एग्जामिनेशन में आपका किस तरीके से आपका टाइम अलॉट होगा, क्या क्या आपका पूछा जा सकता है। तो आपके रिटर्न एग्ज़ाम में जो है वो तीन पेपर होंगे, वन टू थ्री, ठीक है। पहला होगा जो आपके पोस्ट से रिलेटेड है, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस होंगे, सेवेंटी फाइव मार्क्स का होगा, तीन घंटे का। दूसरा है, दूसरा भी आपका सेम दोबारा इन्होंने दे दिया subject concern with the post. अच्छा, ये थोड़ा सा क्या हुआ है, सब्जेक्ट दोनों ही सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं, पोस्ट से रिलेटेड हैं, ये इन्होंने दो बार लिख दिया शायद। एक है और लास्ट आपका है जर्नल स्टडीज़ ऑफ राजस्थान। इसके बारे में मैं आपको क्लियर बता दूंगी एक बार पता करके। General studies of Rajasthan, Rajasthan culture के बारे में जैसा मैंने बोला आपको पता होना चाहिए, तो राजस्थान के बारे में जर्नल जितने भी स्टडीज़ हैं वो पता होनी चाहिए। फिफ्टी मार्क्स का पेपर आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, और आपका दो घंटे का पेपर होगा। टोटल मार्क्स आपके टू हंड्रेड हैं। देखो टोटल इनका तीनों का टू हंड्रेड ही बैठ रहा है, यानी कि दो पेपर आपके जो पोस्ट से रिलेटेड सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड होंगे और एक पेपर होगा आपका राजस्थान से रिलेटेड जर्नल स्टडी का। उसके बाद आपका दूसरा राउंड होगा इंटरव्यू का। इंटरव्यू में आपके ट्वेंटी फोर मार्क्स का आपका इंटरव्यू है, ठीक है। उसके बाद उन्होंने बोला जैसे भी आपको बता दिया जाएगा, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, मेरिट वगैरह लगा दी जाएगी। सिलेबस यहाँ पे बताया हुआ है आपको कि shall be such as specified by commission from time to time will be intimate intimated to candidates within the stipulated time. तो उन्होंने बोला है हम सिलेबस जो है वो बता देंगे, अपनी वेबसाइट पे आ जाएगा इनका लिंक, अप्लाई करने का जैसे ही आता है तो वहीं पे सिलेबस वगैरह का भी इनका लिंक आ जाएगा, तो वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी ये सब डिटेल जो नोट वगैरह हैं, देखो बहुत ज़्यादा डिटेल में है, तो ये सब आप पढ़ लेना। मैंने बेसिक बेसिक चीज़ आपको बता दी है कि अप्लाई करने की डेट क्या है, कितनी पोस्ट आपकी है, कितना फ़ीस आपका लगेगा, ठीक है, सब कुछ, और एज लिमिट वगैरह क्या है और क्या क्या एलिजिबिलिटी आपकी है। तो अच्छे से अपना notification पढ़ें, डिस्क्रिप्शन लिंक में मैं दे रही हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रही हूँ मैं एडवर्टीज़मेंट का, notification का, वहाँ से जाके आराम से पढ़ें और फिर अपना अप्लाई करें, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स जून से आपका अप्लाई होगा, अभी नहीं।